नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आप सभी जानते हैं छह फरवरी दिन मंगलवार दो हज़ार चौबीस को षटतिला एकादशी है। कहा जाता है इस दिन पर कथा पढ़ने व सुनने से आपकी सभी कामनाएं पूर्ण होती हैं। माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को षटतिला एकादशी कहते हैं और इस दिन व्रत करने से जातक को मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो चलिए जानते हैं कौन सी है इसकी व्रत कथा और क्या है इसका महत्व। हिंदी कैलेंडर के अनुसार प्रत्येक माह दो एकादशी व्रत आते हैं और इस तरह साल में कुल चौबीस एकादशी तिथि पड़ती है। प्रत्येक एकादशी व्रत का अपना एक खास महत्व होता है। धर्मशास्त्रों में षटतिला एकादशी का विशेष महत्व बताया गया है। कहते हैं इस दिन व्रत करने से जातक जीवन भर सुखी और संपन्न रहता है और मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस साल षटतिला एकादशी व्रत छह फरवरी मंगलवार को रखा जाएगा। तो चलिए जानते हैं इस व्रत की कथा और उसका महत्व। षटतिला व्रत एकादशी की कथा। पौराणिक कहानी के अनुसार एक नगर में एक ब्राह्मण निवास करती थी। वह भगवान श्री हरि विष्णु की भक्त थी और भगवान विष्णु के सभी व्रतों को नियम से करती थी। भगवान विष्णु की आराधना करते हुए एक बार ब्राह्मणी ने एक महीने तक उपवास रखा, जिसकी वजह से उसका शरीर दुर्बल हो गया, लेकिन तन शुद्ध हो गया। अपने भक्त की भक्ति देखकर भगवान ने सोचा कि तन शुद्धि से इसे बैकुंठ तो प्राप्त हो जाएगा, लेकिन उसका मन तृप्त नहीं होगा, क्योंकि व्रत के दौरान उसने कोई दान नहीं किया और बिना दान व्रत का पूर्ण फल नहीं मिलता है। इस वजह से उसे विष्णु लोक में तृप्ति नहीं मिलेगी। तब भगवान स्वयं उससे दान लेने के लिए उसके घर पहुंच गए। भगवान विष्णु उस ब्राह्मणी के घर भिक्षा लेने गए तो उसने दान में मिट्टी का एक पिंड दे दिया, जिसे लेकर श्रीहरि वहां से चले आए। कुछ समय पश्चात ब्राह्मणी का निधन हो गया और वह विष्णु लोक पहुंच गई। उसे वहां पर रहने के लिए एक कुटिया मिली, जिसमें एक आम के पेड़ के अलावा कुछ भी नहीं था। उसने पूछा कि इतने व्रत करने का क्या लाभ, जो बैकुंठ में आकर भी खाली कुटिया और आम का पेड़ मिला। तब श्री हरि विष्णु ने कहा कि तुमने मनुष्य जीवन में कभी भी अन्न या धन का दान नहीं दिया और यही उसी का परिणाम है। यह सुनकर उसे पश्चाताप होने लगा। उसने प्रभु से इसका उपाय पूछा। तब भगवान विष्णु ने कहा, कि जब देव कन्याएं तुमसे मिलने आएं तो तुम उनसे षटतिला एकादशी व्रत करने की विधि पूछना। जब तक वे इसके बारे में बता ना दे तब तक कुटिया का द्वार मत खोलना। भगवान विष्णु के बताए अनुसार उस ब्राह्मणी ने ऐसा ही किया। देव कन्याओं से विधि जानने के बाद उसने भी षटतिला एकादशी का व्रत किया। उस व्रत के प्रभाव से कुटिया सभी आवश्यक वस्तुओं, धन धान आदि से भर गई और वह बुढ़िया भी रूपवती हो गई। भगवान विष्णु ने नारद जी को षटतिला व्रत एकादशी की महिमा इस प्रकार सुनाई। षटतिला एकादशी के दिन दान करने से सौभाग्य बढ़ता है और दरिद्रता दूर होती है। तो यदि आप भी इस षटतिला एकादशी का व्रत कर रहे हैं तो नियम पूर्वक एकादशी के सारे नियम जान लें और व्रत का सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर संकल्प लें। भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी के मंदिर अवश्य ही जाएं या फिर आप घर पर भी भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन कर संग माँ लक्ष्मी के साथ में उनकी पूजन करें और कथा को अवश्य ही सुनें। कथा ग्रहण करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और इस दिन ज़रूरतमंदों को अपनी समीक्षा के अनुसार कुछ भी धन, धान्य या फिर वस्त्र भी आप दान कर सकते हैं। दान करने से बहुत ही अधिक लाभ मिलता है और एकादशी के व्रत का पूर्ण फल आपको प्राप्त होता है। धन्यवाद दर्शकों, हम आशा करते हैं आज का यह उपाय, आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय श्री हरि विष्णु, जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माँ लक्ष्मी।